Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hi, this is Shagufta. Here we will look present simple tense. So are you ready? Let's start. Before start my class, I would like to define you what is tenses. देखिए टेंसेस क्या हैं? टेंसेस हमारे ज़माना शो करते हैं। अब वो ज़माना चाहे प्रेजेंट का हो, चाहे पास्ट का हो, चाहे फ्यूचर का हो, और वो टाइम मतलब कि ज़माना या टाइम आप कह सकते हैं। वो टाइम हमें कैसे पता चलेगा कि वो पास्ट का है या फ्यूचर का है या प्रेजेंट का है? टेंस से। तो today we will learn present simple tense. आज हम Present Simple Tense या प्रेजेंट इंडेफिनिट भी कह सकते हैं इसे, वो हम पढ़ेंगे। देखिए प्रेजेंट इंडेफिनिट इसे वेरी वाइटल, देखिए ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप इंग्लिश अच्छी बोलना चाहते हैं और अपने ग्रामर अच्छी बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले आप प्रेजेंट इंडेफिनिट पे अपनी कमांड हासिल करें। अगर आप you know कहीं जॉब के लिए भी जाते हैं तो सबसे पहले वो ये देखते हैं कि अगर इंग्लिश अच्छी है तो Present Simple Tense कैसा है इसका। So we use present indefinite when we talk about, हम प्रेजेंट इंडेफिनिट यूज़ करते हैं जब हम बात करते हैं डेली रूटीन की। आपकी जो डेली रूटीन है वो आप हमेशा किस में एक्सप्रेस करेंगे, डिफाइन करेंगे Present Simple Tense में। डेली रूटीन आपके जो होते हैं कि मैं सुबह सवेरे उठता हूँ, मैं अपना ब्रेकफास्ट करता हूँ, मैं ऑफिस जाता हूँ, और उसके बाद ये तमाम चीज़ें जो आप डेली रूटीन है आपके वो प्रेजेंट इंडेफिनिट में आप जो है वो करेंगे, डिफाइन करेंगे। रिपीटेड एक्शन जो आप बार बार करते हैं, जैसे अगर मैं कह दूं बच्चों के लिहाज से कि हम रोज़ स्कूल जाते हैं और उसके अलावा क्रिकेट खेलते हैं, रिपीटेड एक्शन है जो आप एक से ज़्यादा टाइम करते हैं, मतलब हफ्ते में पाँच बार आप कर लेते हैं, तो वो आपके रिपीटेड एक्शन है, वो भी आप किस में डिफाइन करेंगे, Present Simple Tense में। फेस्टिवल्स हैं, जैसे कि कोई त्यौहार है, फोर्टीन अगस्त हो गया, ईद बकरीद हो गया है, इसके अलावा कोई सा भी जो है हमारा जो है हैप्पी न्यू ईयर हो गया, जो फेस्टिवल्स है वो भी हम जो डिफाइन करेंगे उसके बारे में हम बात करेंगे तो वो Present Simple Tense में बात करेंगे। इसके अलावा यूनिवर्सल ट्रुथ है, यूनिवर्सल ट्रुथ भी हम प्रेजेंट इंडेफिनिट में बताते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट में बताते हैं। ये यूनिवर्सल ट्रुथ क्या होते हैं, जैसे कि मैं मिसाल दूं कि Mount Everest is the largest mountain of the world. देखिए ये क्या है, माउंट एवरेस्ट क्या है कि जो है सबसे बड़ा दुनिया का जो है क्या है, माउंटेन है, पहाड़ है। तो वो भी अगर हम किसी में डिफाइन करेंगे, बताएंगे तो वो Present Simple Tense use करेंगे। उसमें स्टोरीज है। अच्छा, इसके अलावा अमेजॉन है, वो सबसे बड़ा जो है दरिया है दुनिया का, तो वो भी अगर हम उसके यूनिवर्सल ट्रूथ कोई सा भी हो, अगर हम उसके बारे में बात कर रहे हैं तो वो Present Simple Tense में बताएंगे, यूज करेंगे Present Simple Tense. Stories है, इंग्लिश जितनी भी स्टोरीज कहानियां होती हैं वो हमेशा Present Simple Tense में ही लिखी जाती हैं, ठीक है जी।
तो देखिए आप कितने हद तक ये तमाम चीज़ें जो आपकी ज़्यादातर आप इंग्लिश यूज़ करते हैं वो Present Simple Tense पर ही मुश्तमिल है। तो सबसे पहले हम इसका फार्मूला बताएंगे आपको। देखिए फार्मूला क्या है हमारा, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट सबसे पहले हम लिखेंगे इस Present Simple Tense बनाने के लिए। सब्जेक्ट यानी जो काम करने वाला होता है उसे हम सब्जेक्ट कहते हैं। वर्ब यानी जो काम हो रहा है, वर्ब कहते हैं काम को, और वर्ब की कौन सी फॉर्म यूज होगी, फर्स्ट फॉर्म यूज होगी। उसके बाद हमारा ऑब्जेक्ट आ रहा है। ऑब्जेक्ट में क्या होता है, जिस पर काम हो रहा होता है, ठीक है जी। अच्छा जी, अब उसके बाद अगर आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट का नेगेटिव बनाना है यानी इंकारिया जुमला बनाना है तो बिल्कुल फार्मूला वही रहेगा, बस सब्जेक्ट के बाद डू या डज not add कर देंगे। अब ये डू कहाँ ऐड करेंगे और डज कहाँ ऐड करेंगे वो भी मैं आपको अभी बता रही हूँ, और फिर वही फार्मूला हमारा रिपीट हो जाएगा, verb first form plus object. अच्छा, इसके अलावा एंटेरोगेटिव है। एंटेरोगेटिव क्या होता है, सवालिया जुमला। अगर आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट का सवालिया जुमला बनाना है तो आप शुरू में डू या डज not लगा देंगे और फिर वही subject plus verb first form plus object, वो बिल्कुल उसी तरह होगा, ठीक है जी। ठीक है जी, तो हाँ, ये एंट्रोगेटिव पे हम थे। अच्छा जी, अब मैंने अभी आपको बताया कि जो है डू कहाँ लगेगा और डस कहाँ लगेगा। देखिए डू जब हमारा subject I, they, we, you and plural, यानी कोई जो है प्लूरल मतलब ज़्यादा बंदे काम कर रहे हों, ज़्यादा अफराद काम कर रहे हों, तो हमेशा उसमें लगेगा डू। चाहे आप नेगेटिव बना रहे हो वो do not लगेगा, और एंट्रोगेटिव बना रहे हो तो डू शुरू में लगेगा, ठीक है। और डस कहाँ लगेगा, जब आपका सब्जेक्ट हो he, she, it and singular. For example singular में कोई नाम हो, अहमद, शगुफ्ता, एक्स वाई जेड कोई भी नाम हो, तो उसमें हम क्या लगाएंगे, अगर नेगेटिव बना रहे हैं तो डज not लगेगा जब हमारा जो सब्जेक्ट है ही, she, it या सिंगुलर हो या कोई नाम हो। और अगर एंट्रोगेटिव बना रहे हैं तो एंट्रोगेटिव में देखिए मैंने गलती से ये जो है नॉट भी लगा दिया क्योंकि यहाँ नॉट नहीं आएगा, सिर्फ और सिर्फ डज आएगा या डू आएगा, नॉट इसमें आएगा नेगेटिव इंकारिया जुमले में, ठीक है जी। तो डज कहाँ लगेगा शुरू में एंट्रोगेटिव में जब सब्जेक्ट हमारा ही, she, it हो, और नेगेटिव में जब हमारा सब्जेक्ट ही, she, it, वही सिंपल है, नेगेटिव में ज़ाहिरी बात है कि डज not लगेगा और एंट्रोगेटिव में डज लगेगा शुरू में। अच्छा जी, उसके बाद हमारा देखिए Present simple verb first form divide in two part. देखिए ये तो मैंने आपको ऊपर बता दिया नेगेटिव और इंट्रोगेटिव में डज और डू वगैरह का सब तफसीलन बता दिया और Present Simple Tense का फार्मूला भी बता दिया। अब देखिए प्रेजेंट सिंपल जो वर्ब होता है वो भी टू पार्ट्स में डिवाइड होता है। सबसे पहले ए है, ए पार्ट में क्या है, अगर हमारा सब्जेक्ट है you, I, they, we and plural, अगर हमारा सब्जेक्ट ये है तो हमारा जो मतलब कि वो होगा, क्या कहते हैं, वर्ब होगा वो सिंपल हम लिखेंगे see, walk, throw, write, drive, go, eat. Simple बिल्कुल। देखिए मैंने चंद वर्ब की फॉर्म्स लिखी हुई है जो ज़्यादातर हमारी नॉर्मल ज़िंदगी में यूज़ होती हैं। आप वर्ब की फॉर्म्स अपनी याद करें ताकि आपकी ग्रामर अच्छी हो और आप अच्छी इंग्लिश बोल सकें। तो यू देखिए हमारा थर्ड पर्सन होता है, आप यहाँ भी इसको यूज़ कर सकते हैं और उसमें जो है वर्ब का जो है ना कोई वो इशू नहीं होता कि एस ओ एस दोनों लगा सकते हैं। लेकिन यहाँ से हम जो अभी आपको बता रहे हैं, अगर I, they, we and plural होगा तो हमारी ये जो वर्ब जो है वो सिंपल यूज़ होगा, उसमें कुछ ऐड नहीं करेंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म सिंपल यूज़ होगी। लेकिन हमारा जो सेक्शन बी मतलब पार्ट टू है तो इसमें हम क्या होगा कि अगर हमारा सब्जेक्ट है ही है, शी है, इट है या सिंगुलर है तो हम क्या करेंगे, सिंपल उसका जो वर्ब है उसमें एस या ई एस लगा देंगे। ठीक है, जैसे सी से देखिए यहाँ जो है सी नॉर्मल यूज हुआ है, लेकिन जब हमारा सब्जेक्ट ही, she, it या सिंगुलर होगा तो उसका जो वर्ब होगा उसमें जब हम Present Simple Tense बना रहे हैं उसके वर्ब में हम क्या लगा देंगे, एस लगा देंगे या फिर ई एस लगा देंगे। ठीक है, जैसे हमने गो है लेकिन यहाँ हमारा देखिए सब्जेक्ट चेंज है तो इसमें हमने जो है इसके वर्ब में एस या ई एस लगा दिया। ठीक है, sees, walk, throws, writes, drives, goes, eat, speak. तो ये आप ध्यान रखिएगा Present Simple Tense बनाते हुए कि you, I, they, we and plural में हम जो वर्ब है वो सिंपल यूज करेंगे और जब ही, she, it होगा या सिंगुलर होगा कोई तो उसके वर्ब में एस या ई एस लगा देंगे। ठीक है जी, तो अब मैं स्टार्ट करती हूँ Present Simple Tense बनाना। ठीक है, जैसे कि अगर मैं एक जुमला आपसे कहूँ कि मैं रोज़ स्कूल जाता हूँ, ठीक है जी। देखिए प्रेजेंट जो सिंपल टेंस होता है आपको उसकी पहचान किस तरह करनी है उर्दू में कि उसके आखिरी में हमेशा ता है, ती है और ते है आता है। मैं खाना खाती हूँ, मैं बात करती हूँ, मैं गाना गाती हूँ, वो भागता है, वो रोता है, हम सोते हैं। जिन जुमलों के आखिरी में भी ता है, ती है, ते है आता है वो Present Simple Tense हैं। वो इंग्लिश हम कैसे होगी, Present Simple Tense में बनाएंगे। जैसे मैंने कहा मैं रोज़ स्कूल जाती हूँ, ठीक है, तो सबसे पहले मैं रोज़ स्कूल जाती हूँ मैं सब्जेक्ट, देखिए मैंने आपको ये ऊपर बताया है कि ये जो सब्जेक्ट लगेगा, सब्जेक्ट यानी जो काम करने वाला है, काम करने वाला कौन है, मैं। मैं की इंग्लिश क्या होगी, आई होगी, आई। फिर उसके बाद वर्ब फर्स्ट फॉर्म लगेगी, वर्ब लगेगा। तो हम जाने की इंग्लिश क्या होती है, गो होती है। तो मैंने क्या लिखा, आई गो।
ठीक है, आई गो, अब कहाँ जाते हैं, ऑब्जेक्ट क्या है, किस पर काम हो रहा है, स्कूल पर, तो हम इसको मिलाने के लिए क्या लिखेंगे, आई गो टू। ठीक है, मैं ज़रा इसको उसमें लिख देती हूँ, उसमें मतलब कि स्मॉल राइटिंग में आई गो टू स्कूल, ये हमने ऑब्जेक्ट लिख दिया। अब जो चीज़ें रह जाएंगी वो बाद में लिखेंगे। आई गो टू स्कूल, रोज जाती हूँ तो क्या है, डेली, तो that's why हम डेली लिखेंगे, I go to school daily. ठीक है, मैं रोज स्कूल जाती हूँ। अब देखिए मैंने आपको ऊपर भी बताया है कि जो देखिए आई होगा या दे वी, इन सब का जो वर्ब होगा वो सिंपल यूज होगा। देखिए मैंने गो ही लिखा है। अब मुझे इसका क्या बनाना है, नेगेटिव बनाना है। तो नेगेटिव बनाने के लिए हम क्या करेंगे, अच्छा जी, इसका नेगेटिव कैसे बनाएंगे हम, I do not, यानी कि मैंने अपने आपका फार्मूला में लिखवाया है कि आई के बाद डू या डज not add हो जाएगा, नेगेटिव यानी इनकारिया जुमला बनाने के लिए। तो हम क्या लिखेंगे, I do not go to school daily. ठीक है जी, और एंटरोगेटिव कैसे बनाएंगे, गेटिव के do I go to school, यानी कि क्या मैं स्कूल जाता हूँ। पहले है कि I go to school daily, यानी कि मैं रोज़ाना स्कूल जाती हूँ या जाता हूँ। I do not go to school daily, मैं रोज़ाना स्कूल नहीं जाती हूँ। और do I go to school यानी एंट्रोगेटिव सवालिया जुमला कि क्या मैं स्कूल जाती हूँ रोज़, do I go to school daily. ठीक है जी, अब नेक्स्ट जुमला हम बनाते हैं, जैसे मिस सुमेरा टीच ग्रामर, यानी कि मिस सुमेरा जो है ग्रामर पढ़ाती हैं। ठीक है, तो मिस सुमेरा ग्रामर पढ़ाती हैं मतलब कि ये सिंपल प्रेजेंट टेंस है। तो सबसे पहले हमने लिखा मिस सुमेरा, सब्जेक्ट क्या है, नाम है, तो हमने लिखा मिस मिस सुमेरा, और उसके बाद है टीच ग्रामर, मिस सुमेरा। अच्छा, उसके बाद क्या है हमारा, देखिए मैंने आपको ऊपर भी बताया है कि जो <clears throat> नेम होगा उसका जो वर्ब होगा उसमें एस या ई एस लगेगा। तो पढ़ाने को इंग्लिश में क्या कहते हैं हम, टीच कहते हैं। मिस सुमेरा इंग्लिश ग्रामर पढ़ाती हैं, मिस सुमेरा ग्रामर पढ़ाती हैं, तो हमने सबसे पहले मिस सुमेरा लिखा और उसके बाद पढ़ाने की इंग्लिश लिखी हमने।
टीच, और फिर मैं क्या करूँगी, इसमें ई एस ऐड कर दूंगी। क्यों ऐड कर दूंगी? क्योंकि ये मिस सुमैरा सिंगुलर पर्सन है, मैंने अभी आपको ऊपर बताया है, ये देखिए यहाँ बताया है एस या E S, he she it and singular simple we add S और E S, he she it या कोई भी नाम हो, ठीक है जी। तो मिस सुमैरा टीच ग्रामर, यहाँ स्मॉल में ही लिख देते हैं, ठीक है जी। तो मिस सुमैरा ग्रामर पढ़ाती है, मिस सुमैरा टीच ग्रामर, ठीक है जी। ये इसका हमने सिंपल प्रेजेंट टेंस बना लिया। अच्छा, अब उसके बाद है हम इसका नेगेटिव कैसे बनाएंगे। बिल्कुल वही जुमला देखिए लिख देंगे और बस क्या करेंगे हम, इसको मैं टाइम बचाने के लिए कॉपी कर लेती हूँ। नेगेटिव कैसे बनाएंगे, देखिए मुस मिस सुमैरा, अब देखिए इसके जो वर्ब है उसमें एस या ई एस आ रहा है, तो जिसके वर्ब में एस या ई एस आता है, सिंगुलर पर्सन है, तो उसमें हम क्या लगाते हैं नेगेटिव बनाने के लिए, डज not. तो हम क्या करेंगे, डज not लगाएंगे और फिर ये याद रखिएगा जो वर्ब का जो एस है वो हमारा हट जाता है, ठीक है जी। वर्ब का जो एस है, एस और ई एस जो हमने लगाया है वो हट जाएगा जब हम अपना नेगेटिव या इंट्रोगेटिव इसका बनाएंगे, जिसके वर्ब में एस या ई एस आता है। तो हमने क्या किया, Miss Sumaira does not teach grammar, और फिर उसके बाद हमने ये जुमला दोबारा लिखा और हमने क्या लिखा, इंट्रोगेटिव। अब हमें क्या करना है, इंट्रोगेटिव बनाना है, यानी सवालिया जुमला बनाना है। मैं थोड़ा शॉर्ट लिख रही हूँ, ये इंट्रोगेटिव के लिए हम शुरू में लगा देंगे। क्या लगाएंगे, डस। डस क्यों लगाएंगे, मैंने कितनी अभी आपको पिछले उसमें बहुत ही डिटेल में डिफाइन किया है। डज लगा देंगे, डज लगा देंगे, does Miss Sumaira teach grammar. अब एस और ई एस इसमें से भी हटा देंगे। जब जहां जिन जुमलों में डज लगता है, शुरू में लगे या फिर नेगेटिव के लिए सेंटर में लगे, तो उनके वर्ब में से जब हम बना रहे हैं इंकारिया जुमला या फिर सवालिया जुमला, तो वर्ब में से फिर एस और ई एस हटा देंगे, ठीक है जी। अच्छा, एक और जुमला बना के देखते हैं। वो गाना गाती है या वो एक गाना गाती है, तो हम क्या लिखेंगे, she sing a song. देखिए शी जो है सब्जेक्ट हो गया, वो गाना गाती है, मतलब लड़की है वो, और सिंपल, सिंपल प्रेजेंट टेंस है, तो शी लिख दिया हमने वो, और गाने को इंग्लिश में क्या कहते हैं, मतलब गाती है को इंग्लिश में क्या कहते हैं, काम गाने का हो रहा है, गाने का तो क्या काम हो रहा है, गाने का, तो उसको इंग्लिश क्या बोलेंगे हम, सिंग बोलेंगे। और गाने को इंग्लिश में क्या कहते हैं, सॉन्ग। ठीक है जी, सॉन्ग गाने को कहते हैं, और वो जो गा रही है उसको हम सिंग कहेंगे, she sing आ सॉन्ग। ठीक है, अब इसका नेगेटिव बनाने के लिए हम क्या करेंगे, क्योंकि ये हमारा शी है तो that's why हम क्या करेंगे, अच्छा सिंग है तो उसमें हम एस लगा देंगे, क्यों, क्योंकि ये जो है सिंगुलर पर्सन है। She sings आ सॉन्ग। अब क्या करेंगे, she does not sing a song, S हटा देंगे, सिंग आ सॉन्ग। और इंट्रोगेटिव में क्या करेंगे, does, does she sing a song. अच्छा जी, उम्मीद है आज यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। अब मैं आपको बताऊंगी नॉन एक्शन पॉजिटिव, मतलब कि नॉन एक्शन भी Present Simple Tense ही होते हैं, क्योंकि मुझे आपको पूरा आपको बताना है ये Present Simple Tense, तो इसलिए मैं आपको ये तफसीलन बता रही हूँ। ये प्रेजेंट मैंने इंडेफिनेट तो आपको जो है तफसीलन बता दिया, इसी का पार्ट है प्रेजेंट इंडेफिनिट का ही नॉन एक्शन। तो नॉन एक्शन के लिए हम क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले उसमें भी जो है ना मतलब कि प्रेजेंट इंडेफिनिट ही है, लेकिन उसमें कोई काम नहीं हो रहा होता। ठीक है जी, तो हम सबसे पहले इसकी हेडिंग डालते हैं नॉन एक्शन, और नॉन एक्शन इसको हम कहेंगे पॉजिटिव। ठीक है जी, तो इसका फार्मूला क्या है, हम फार्मूला लिखेंगे। फार्मूला है हमारे पास सब्जेक्ट, शॉर्ट लिख रही हूं मैं, प्लस इस एम आर और प्लस ऑब्जेक्ट। अब देखिए मैंने अभी आपको पहले भी बताया कि इसमें नॉन एक्शन क्या होता है कि वो भी Present Simple Tense है, लेकिन उसमें कोई वर्ब नहीं यूज हो रहा होता। देखिए यहाँ वर्ब में जो है कोई काम नहीं हो रहा होता, कोई एक्शन नहीं हो रहा होता। ठीक है जी, और अगर हम इसका नेगेटिव बनाएंगे तो नेगेटिव बनाने के लिए हम क्या करेंगे कि नॉट लगा देंगे, किसके बाद, ये हेल्पिंग वर्ब के बाद। तो हम क्या होगा, नेगेटिव यानी इंकारी जुमला बनाने के लिए subject plus is am are, किसके साथ हम क्या लगा देंगे, प्लस not लगा देंगे, और मतलब कि इस एम आर या not plus हटा देते हैं, बल्कि ये इस एम या आर जो भी लगेगा उसके साथ हम नॉट लगा देंगे, और फिर हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट लिख देंगे। और उसके अलावा जब एंट्रोगेटिव यानी सवालिया जुमला बनाएंगे तो उसमें हम क्या करेंगे, इस एम या शुरू में लगाएंगे। अच्छा, एक चीज़ जो मैंने आपको जो है नहीं बताई है वो ये है कि एंट्रोगेटिव में हमेशा क्वेश्चन मार्क लगता है, ठीक है जी। तो जहाँ जहाँ आपने एंट्रोगेटिव जुमला बनाया है यानी कि सवालिया जुमला बनाया है वहाँ आप हमेशा क्वेश्चन मार्क लगाएंगे, ठीक है जी। तो मैं यहाँ ऊपर ये क्वेश्चन मार्क लगा देती हूँ, ठीक है जी। कि जहाँ जहाँ आप इंट्रोगेटिव बनाएंगे वहाँ वहाँ आपका क्वेश्चन मार्क लगेगा। ठीक है, तो अब इसका इंट्रोगेटिव, तो इंट्रोगेटिव कैसे बनेगा, इस एम या आर हम शुरू में लिखेंगे और उसके बाद प्लस सब्जेक्ट प्लस ऑब्जेक्ट और प्लस हम क्या लगाएंगे, क्वेश्चन मार्क। अच्छा, सिंपल है ये, देखिए कि फॉर्मूले में इस एम आर है तो नेगेटिव के लिए उसके बाद जो है आप नॉट लगा देंगे, कुछ भी जो यूज हुआ है हेल्पिंग वर्ब। और जब हमें एंट्रोगेटिव यानी सवालिया बनाना हो तो वही हेल्पिंग वर्ब शुरू में ले आएंगे, ठीक है जी। तो दोबारा फिर वो हेल्पिंग वर्ब नहीं लगाएंगे, ठीक है जी। तो इसकी एग्जाम्पल क्या है, फ़र्ज़ करें हम कहते हैं कि हम फाउंडेशन क्लास में हैं, we are in foundation class. अब ये भी क्या है, देखिए Present Simple Tense ही है, लेकिन इसमें देखिए कि कोई भी हमारा काम नहीं हो रहा, हम सिर्फ बता रहे हैं। देखिए मैं अगर मैं बताऊं कि भाई मैं एक स्टूडेंट हूँ तो वो भी एक कोई काम नहीं हो रहा है, लेकिन है ये Present Simple Tense ही। देखें जैसे मैंने कहा कि हम फाउंडेशन क्लास में हैं या हम इंग्लिश क्लास ले रहे हैं, लेते हैं हम, तो इसकी इंग्लिश कैसे बनाएंगे। जैसे हमने कहा कि we are in foundation class, हम ये कह रहे हैं हम फाउंडेशन क्लास में हैं, तो हम क्या करेंगे, वी की इंग्लिश मतलब कि हम की इंग्लिश क्या होगी, वी होगी। वी और हैं मतलब कि वी तो पहले ही आपको पता है प्लूरल है, बहुत ज़्यादा लोगों की बात हो रही है, तो that's why हम इसके साथ क्या लगाएंगे, आर लगाएंगे। We are in किस में है, देखिए सबसे पहले इसमें क्या है, सबसे पहले क्या है, सब्जेक्ट है। सब्जेक्ट के बाद इस एम आर है, सब्जेक्ट क्या है, वी, यानी कि हम फाउंडेशन क्लास में है उस, अच्छा इस एम, अच्छा हाँ ठीक है, हम फाउंडेशन क्लास में है, we are in किस में है, अब ऑब्जेक्ट क्या है, फाउंडेशन, फाउंडेशन क्लास में है।
ठीक है, तो हमने क्या बताया कि we are in foundation class, हम फाउंडेशन क्लास में हैं। अब अगर हम इसका नेगेटिव बनाएं तो हम क्या करेंगे, सिंपल बहुत इजी है, यही दोबारा उतार देती हूँ मैं, बस नॉट का इजाफा कर दूंगी। We are not in foundation class. और एंट्रोगेटिव बनाने के लिए क्या करेंगे हम, देखिए ये नेगेटिव बनाया है मैंने, एंट्रोगेटिव बनाने के लिए क्या करेंगे हम, इसका दोबारा से मैंने वही उतार दिया, आर we, are इधर से हटा देंगे, जो भी हेल्पिंग वर्ब है वो उसका शुरू में लेके आ जाएंगे। Are we in foundation class, अच्छा ये एन आएगा, क्या हम फाउंडेशन क्लास में हैं, ठीक है जी। अच्छा, अब इसके अलावा और भी चीज़ें देखें आप कर सकते हैं, जैसे मैंने कहा सर अफजल के पास फोर क्लासेस हैं, तो मैंने इसकी इंग्लिश बनाई सर अफजल है फोर क्लासेस। देखिए सर अफजल क्या हो गया, हमारा सब्जेक्ट हो गया। हमने कहा भाई कि have four classes, हमने कहा कि इसमें जो है ना फोर क्लासेस है उनके पास, हैव आ गया, हमने इस एम आर लिखवाया था, लेकिन हैव मैंने इसलिए लिखवाया है, तो ये भी हम एक तरीके से Present Simple Tense में ही करेंगे। सर अफजल have four classes, ठीक है जी, तो आप इसके साथ हैव भी लिख सकते हैं, फोर क्लासेस। अब इसके बाद अगर हम इसका नेगेटिव बनाएंगे तो हम क्या कहेंगे, सर अफजल, अच्छा ये मैं जो है उसका जुमला बना रही हूँ, Present Simple Tense का जुमला बना रही हूँ, ये इसका नहीं बना रही हूँ, इसमें नहीं इजाफा किया है मैंने, मैं उसमें बता रही हूँ आपको कि Present Simple Tense है, लेकिन इसमें भी काम नहीं हो रहा है, लेकिन इसमें हमने हैव का जो है ना इजाफा जो है ना किया हुआ है। मैंने अभी बताया इसमें कि आप हैव का इजाफा भी कर सकते हैं, जो फॉर्मूला है यहाँ हम हैव भी लिख सकते हैं, क्योंकि इसमें भी कोई एक्शन नहीं हो रहा है ना, ठीक है। Sir Afzal does not, does, does not have four classes, ठीक है जी। और डज, अब पूरा जुमला हम ऐसे ही लिख देंगे।
Does Sir Afzal have four classes? देखिए, अगर हैव की बात होती है, रखने की बात हो रही है, या आप किसी भी अपनी चीज़ का बात बता रहे हैं कि मुझे सर दर्द है या मेरे जो है दो बहन भाई हैं, तो उसमें हैव यूज़ करेंगे, वो भी Present Simple Tense है, उसमें कोई काम नहीं हो रहा, उसमें हैव यूज़ करेंगे। और फिर उसके बाद जो है वही होगा कि डज not और do not लगा देंगे, डज not have, और, और वो शुरू में लेके आ जाएंगे। अगर इंट्रोगेटिव बना रहे हैं तो हम शुरू में लेके आ जाएंगे इसको, डज को या डू को। तो ये आज मैंने आपको Present Simple Tense detail में बताया है। अगर आपको इस क्लास में कोई प्रॉब्लम हो, कोई मसला हो, तो आप हमसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए। अपनी दुआओं में बहुत याद रखिएगा। सी you again, अल्लाह हाफ़िज़।